तो हाय दोस्तों, आज वाली Video में हम देखने वाले हैं कि Automatic door कैसे बनाएं जिसमें हम अंदर भी जा सके और वहां से हम बाहर भी आ सके, वो भी हम tripwire hook से बनाने वाले हैं। लास्ट वाली Video में मैंने Automatic door बनाया था जिसमें हम सिर्फ अंदर ही जा पा रहे थे। तो वहाँ पर Bahot sare logo का ऐसा comment भी आया था कि बाहर आने के लिए भी एक रास्ता चाहिए, तो उस टाइप की Video बना दो। तो हम मैंने आज उस टाइप की Video बना दी है। तो जल्दी से जाके इस Video को सबसे पहले लाइक कर दो। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर दो। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम जहाँ पर हमारा Automatic door बनाने वाले हैं मैं वहाँ पर आ चुका हूँ। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम, हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमें redstone डस्ट की ज़रूरत है, उसके अलावा हमें redstone torch की ज़रूरत है, और हमें यहाँ पर sticky piston की ज़रूरत है, और यहाँ पे एक चीज़ नहीं है redstone repeater, हमें उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। glass, और आप जिस भी block का बनाना चाहते हैं वो आप block रख सकते हैं। उसके अलावा tripwire hook और string की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो हम ये सब चीज़ लेके बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर sticky piston ले लेना है और उसके बाद हमें उसे एक जगह पे प्लेस कर देना है। हमें हम दो का बना रहे हैं, हम इसीलिए दो यहाँ पे पिस्टन प्लेस कर देंगे। उसके बाद हमें बीच में चार block की जगह छोड़कर पांचवें block पर दूसरे दो हमारे sticky piston रख देने हैं। उसके बाद यहाँ पर हम जो एक गैप छोड़नी है और उसके बाद हमें यहाँ पे एक block रख देना है जिसके ऊपर हम tripwire hook लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम tripwire hook लेके हम दोनों तरफ लगा देंगे और उसके अलावा हम बीच में string बिछा देंगे कि जिसकी वजह से ये हमारा कम्प्लीटली वर्क करेगा। तो अब हमें यहाँ पर redstone torch ले लेनी है और redstone torch को हमें block के ऊपर कम्प्लीटली बीचों बीच लगाना है। आप ऐसे कूद के लगा सकते हो कि जिसकी वजह से आपको इजीली पड़ेगा। तो हम दूसरी तरफ भी इसे लगा देंगे। तो अब आपको जो दूसरी redstone torch है उसे हमें कम्प्लीटली block के साइड की ओर लगाना है कि जिसकी वजह से हमारे जो दो नीचे के पिस्टन है वो अब कम्प्लीटली वर्क करने लगे। अब उसके अलावा हमें यहाँ पर एक block लेना है और ऊपर वाले पिस्टन पे इसे लगा देना है कि जिसकी वजह से जो ऊपर वाला पिस्टन है वो भी सही तरीके से वर्क करेगा। और हम ये दोनों साइड लगा देंगे कि जिसकी वजह से हमारे इस तरफ से दोनों दो पिस्टन वर्क करना स्टार्ट हो जाएंगे। अब हमें दूसरी और सेम टू सेम उसके जैसा ही बनाना है, लेकिन हमें यहाँ पे जो कनेक्शन जोड़ना है वो कुछ अलग तरह से जोड़ना है। तो आप पूरी की पूरी Video देखिए, आपको पता चल जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे दोनों के दोनों स्ट्रिंग्स बिछा दी है पर ये अभी भी वर्क नहीं कर रही। तो सबसे पहले हमें उसके लिए redstone डस्ट ले लेनी है। redstone डस्ट को हमें यहाँ पे से लगाते हुए आगे बढ़ना है। डायरेक्ट उसे कम्प्लीटली पिस्टन के बाजू से नहीं लेना, हमें थोड़ा दूर से दूर रखना है। और यहाँ पे redstone कंपैरेटर लगाना है। कंपैरेटर थोड़ा ध्यान से लगाना होगा, जहाँ पे लगाना है उसके जैसे सेम मैंने लगाया सेम टू सेम हमें उसी तरह लगाना है। अब दूसरी तरफ भी हमें सेम टू सेम वैसा ही बना देना है। सबसे पहले हमें redstone की जो वायर है वो वायर कम्प्लीटली पिस्टन से थोड़ी दू-, दूरी पे बना देनी है और उसके बाद redstone repeater लेके हमें उसे इस तरह से लगा देना है। तो अब आप यहाँ पर जो हमारा पूरा का पूरा कनेक्शन तैयार हो गया है, आप उसे एक बार सही तरीके से देख ले कि ये कम्प्लीटली कैसे बनाना है, तो आपको आइडिया आ जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये वर्क भी कर रहा है या नहीं। तो देखो एक तरफ से जाने पे ये कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। तो पहले मैं यहाँ पर वो glass लगा दूंगा, आपको जो भी ठीक लगे आप वो लगा सकते हैं, लेकिन गा-, glass सबसे ज़्यादा बेटर रहते हैं, इसलिए मैं glass का ही हमेशा यूज़ करता हूँ। देखिए आगे से ये कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। अब हम पीछे से भी देख लेते हैं कि दूसरी तरफ से भी ये कम्प्लीटली वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कम्प्लीटली ये वर्क कर रहा है। तो इसके बाद आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि हमने जो ये पूरा का पूरा सिस्टम तैयार करा है उसको आप कम्प्लीटली कवर अप कर दें। जब आपको ये, जब आप लोग इसे कवर अप कर देते हो तो इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। मैंने यहाँ पर रेड नेदर ब्रिक और क्वार्ट्स का यूज़ किया हुआ है इसे बनाने के लिए, और उसके अलावा फ्लोरिंग पे मैंने कलरफुल टेराकोटा का भी यूज़ किया हुआ है, जिसकी वजह से हमारा फ्लोरिंग थोड़ा बहुत बेहतर दिख रहा है। उसके अलावा जो बीच में redstone और दूसरा जितना भी सामान था वो सारा का सारा मैंने यहाँ पर कम्प्लीटली कवर अप कर दिया है। तो अगर आपको ये Video थोड़ा भी यूज़फुल लगा हो या आपको ये पसंद आया हो तो इस Video को लाइक कर देना और ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट के लिए हमारी चैनल को SUBSCRIBE कर देना। मैं यहाँ पर ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट अपलोड करता रहता हूँ।